रुको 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 रुको, एक सेकंड।
अबे जल्दी बोल।
mimicry सीखना चाहते हो?
बदल बदल।
मैं सिखाऊंगा, वो भी दो मिनट में।
मैं नहीं मानता।
अरे मानना पड़ेगा भाई।
हेलो, हम अंग्रेजों के जमाने के जेलर हैं।
तुम्हें पता है कि सबसे खूबसूरत कला क्या होता है?
नहीं।
किसी की आवाज निकालना बहुत डिफिकल्ट होता है ये, जानते सब हैं ये,
देता कोई नहीं।
हम्म, सिखाता कोई नहीं। भैया मेरा रिकॉर्ड है, हमने यूट्यूब शुरू की और mimicry सिखानी भी शुरू की। mimicry सिखाया, बहुत लोग सीखे और भाई हमारा 43,000 सब्सक्राइबर का परिवार है। थोड़ी सी लालच बढ़ रही है। <laughs> पचास हजार करवा दो यार इस साल।
क्यों नहीं?
तो भैया यहाँ तक आ गए हो तो क्या जाता है तुम्हारा, सब्सक्राइब कर लो ना। बताइए ये कोई बात हुआ? हाँ कर लीजिए सब्सक्राइब। भाई एक साल से बोल रहे हैं। <laughs> मेरा दूसरा चैनल SheelStick है, उस पर स्लैपस्टिक कॉमेडी करते हैं, उसको भी मेंशन कर रहे हैं यहाँ पे टाइटल में जाकर, प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कर लो, रिक्वेस्ट कर रहे हैं।
अबे प्यार से बोल।
हैं भाई mimicry है ना, एक, एक गजब का आर्ट है।
अच्छा।
इसमें क्या होता है कि आप किसी दूसरे आदमी की वॉइस को अपने गले में डालते हो, फिर अपनी गले से उस आवाज़ को निकालते हो। कितना डिफिकल्ट टास्क होता है भाई ये, बताओ। हाँ वो टास्क आपको हम सिखा रहे हैं, मतलब वो कला आपको हम सिखा रहे हैं, मतलब कितना मतलब मज़ेदार चीज़ है ये अपने आप में, बताओ। हाँ एक रुपया भी लिए किसी से mimicry सिखाने का? नहीं लिए आज तक। <laughs> लेंगे भी नहीं,
तो, तो राम निकला रे।
नहीं बाद में ले सकते हैं।
साले का खोपड़ी तोड़।
किसी की आवाज ऐसी होती है पतली।
किसी की आवाज़ बेस में होती है, जैसे कि इसे बेस में कहते हैं, आवाज़ में थोड़ा सा वजन होता है। और किसी की आवाज़ मेरी तरह भाई मीडियम होती है, है ना। तो अब इन सब जो तीनों वेरिएंट्स है आवाज़ के, अब बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूज़न होता है कि इन तीनों वेरिएंट्स में कैसे सीखे mimicry भैया, कैसे करें।
Relax, relax.
भैया जिसकी आवाज़ पतली होती है वो थोड़ा सा ना उसको प्रॉब्लम हो सकती है आवाज़ निकालने में। हाँ लेकिन वो ये कर सकते हैं, इंसानों की आवाज़ निकालने में उसको दिक्कत होगी, लेकिन, लेकिन वो जो कार्टून कैरेक्टर्स होते हैं ना उसकी आवाज़ वो अच्छे से निकाल सकते हैं। तो mimicry मतलब ज़रूरी नहीं कि इंसानों की आवाज़ ही केवल निकालना है। अरे भाई जिसकी भी नकल करते हो सब कुछ mimicry में आता है। मिमिक मतलब कि आप किसी की वॉइस कॉपी कर रहे हो, है ना। तो आप कार्टून कैरेक्टर्स में कॉपी कर रहे हो, ऑगी एंड द कॉकरोचेस का, <laughs> हे भैया मुझे बचा लो, हाँ आज वैलेंटाइन डे है, हम्म, आज मैं ओलिविया को चॉकलेट दूंगा भैया। <laughs> भैया ओए मुन्ना तुझे क्या हुआ, ओलिविया को तो चॉकलेट गिफ्ट नहीं करेगा, तोड़ दूंगा फोड़ दूंगा। जैसे कि किसी एक्टर्स की वॉइस निकालते हो, लाइक pankaj tripathi,
तुम कुछ नहीं करोगे मुन्ना, बस खाओगे और सोओगे।
लाइक मिर्जापुर का एक सीन है,
अरे भाई अखंडा मेरे घुटनों में दर्द रहती है, मुन्ना से कह के तेल मंगा लो।
देखिए बाबूजी, आपके घुटनों में दर्द है, ये इम्पोर्टेंट नहीं है, दिमाग मत लगाइए, आराम कीजिए।
तो भैया जिसकी आवाज़ बहुत पतली होती है ना उसको थोड़ा प्रॉब्लम होगा आवाज़ निकालने में, लेकिन धीरे धीरे बेस आ जाएगा अगर प्रैक्टिस करते रहोगे तो। अगर मेरी पुराने वीडियोस को जाके स्क्रॉल करके देखो नीचे में तो भाई पता चलेगा कि मेरी आवाज़ में बेस था ही नहीं, क्योंकि भाई मेरा भाई हम बहुत बच्चे थे उस वक्त में जब हम यूट्यूब शुरू किए, उतने बच्चे नहीं, हम टेंथ में शुरू किए थे। <laughs> तो भाई मेरी आवाज़ में बिल्कुल बेस नहीं था, फिर भी mimicry की प्रैक्टिस तभी से हम शुरू करते गए और धीरे धीरे बेस डेवलप होता गया गला में और हम खुल गए बस।
अब जिसकी वॉइस मीडियम है ना, उसको एक प्रॉब्लम होता ही होता है हमेशा। वो क्या होता है कि वो बेस का वेट करता है अपने गले में। सुबह के टाइम में क्या होता है कि बेस रहता है, दोपहर आते आते क्या होता है कि बेस चला जाता है। मेरे साथ वही प्रॉब्लम, मेरी आवाज़ मीडियम साइज़ में आती है, मतलब ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा मोटा है बेस में, तो भाई नॉर्मल एवरेज मेरी वॉइस है। तो उसमें क्या होता है कि सुबह मैं प्रैक्टिस करते तो बहुत अच्छा बेस रहता है। कभी कभी मेरा कोई शो रहता है तो शो अगर दस बजे तक हो गया तो भाई गजब का mimicry इवेंट हम कर देते हैं, क्योंकि आवाज़ में बहुत बेस होता है। जैसे जैसे वो डिले होता जाता है, ग्यारह बारह एक दो तीन बजने लगते हैं, तो वैसे वैसे मेरे गले के बैंड बज जाती है। तो हम क्या करते हैं, सो जाते हैं जाके एक घंटा, उसके बाद सो के उठते हैं तो फिर से बेस आ जाता है गले में, तब जाके परफॉर्म करके आते हैं। तो मतलब भकवाल मुंह में जाके परफॉर्म करके चले आते हैं, लेकिन वो अच्छा हो जाता है इवेंट। तो जिसकी आवाज़ ना इस मीडियम रेंज में आती है, जैसे मेरी आवाज़ है, उसको बहुत प्रॉब्लम होती है। लेकिन भाई गला ख़राब भी होता है बहुत जल्दी। जैसे कि अगर हम mimicry कर रहे हैं, कभी कभी क्या होता है कि अभी हम वीडियोस बना रहे हैं ना, तो बीच में बहुत सारे कट्स लगते हैं हमारे वीडियोस में। अभी ड्रिंक के लिए हम ये चाय पी लेते हैं गला को गर्म करने के लिए, कभी गर्मी का मौसम रहा तो थोड़ा कोल्ड ड्रिंक पी लिए, तो ऐसे करके वीडियोस बनाते हैं। लेकिन जब लाइव इवेंट करना होता है, शो करना होता है स्टेज पे, तो वहाँ तो भाई प्रॉब्लम हो जाता है। तो वहाँ बहुत रिहर्सल करने के बाद स्टेज पे परफॉर्म करने के लिए जाते हैं। mimicry में क्या होता है दोस्त कि जब भी आप करते हो ना mimicry, जो जिसकी आवाज़ मीडियम में होती है, मैं मैं अपनी बात कर रहा हूँ, जैसे कि हमारी मीडियम है तो आपकी भी मीडियम होगी, जिस जिसका नॉर्मल रेंज में आता है, उसको क्या दिक्कत होगा कि अगर mimicry कर रहे हो ना तो कुछ देर के बाद क्या होता है, गले में खराश आ जाता है, खांसना पड़ता है, बहुत प्रॉब्लम होता है। लेकिन जिसकी आवाज़ का बेस बहुत ज़्यादा भारी है, भाई सोने पे सुहागा यार, तुम इंसान नहीं हो, नहीं हो इंसान तुम,
अबे क्या बोल रहा है?
देवता हो देवता, समझे?
जलन होती है हमको तुमसे। मेरे साथ धोखा हुआ है भाई, मेरी आवाज़ में बेस नहीं है। तो जिसकी आवाज़ में बेस ज़्यादा होता है ना, वो भाई किसी की भी आवाज़ निकाल सकता है बहुत अच्छे तरीके से। बहुत ऐसे mimicry आर्टिस्ट है भाई, यूट्यूब पे जाके सर्च करो उनको। अब जिसकी आवाज़ में बेस है ना, वो दो तीन आवाज़ बहुत ही परफेक्ट एकदम मक्खन की तरह आवाज़ निकाल सकता है। वो है अमरीश पुरी की, प्राण साहब की, अजीत खान साहब की, ये सब नसरुद्दीन शाह की, ये सब की mimicry परफेक्ट वो निकाल सकता है गजब तरीके से, एकदम मक्खन की तरह स्मूथ, एकदम फिसलता हुआ mimicry निकलता है। अभी देखो जो मेरा नॉर्मल वॉइस है अभी, मतलब जो मेरा मीडियम रेंज वाला वॉइस है मेरा, उसमें क्या है, शाम का टाइम हो गया, गला मेरा रेंज दब गया आवाज़ का। अभी देखो अमरीश पुरी का निकालेंगे तो कैसे निकलेगा,
ओए अरे भाई, मुझे तो लगता है कि comediansheel के चैनल को तुमने सब्सक्राइब नहीं किया है। हम्म, अरे भाई जाके सब्सक्राइब कर लो।
तो यहाँ पर mimicry में उतना बेस नहीं आया, लेकिन हमने क्या किया भाई साहब, ये स्टाइल को कॉपी कर लिए। अब स्टाइल को अगर हम कॉपी कर लेंगे तो तुम लोगों के दिमाग में इमेजिनेशन होने लगेगा कि भैया शील ने जो mimicry किया है वो अमरीश पुरी का किया है। अब वहीं पे तुमको mimicry सुना दे ओम प्रकाश साहब की, तो ओम प्रकाश साहब में क्या है, मीडियम रेंज की आवाज़ में आती है इनकी वॉइस।
वाह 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 बरखुरदार क्या बात है। आह, अपने आवाज में थोड़ा सा वजन लाओ, अपने शायरी में थोड़ा सा खराश लाओ, अपने आवाज में थोड़ा सा वजन लाओ, अपने शायरी में, अपने आवाज में थोड़ा सा खराश लाओ, अपने शायरी में वजन लाओ। आहा बरखुरदार वाह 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 वाह। आहा।
बहुत ही सुंदर तरीके से आपने खेला।
और अगर रणबीर कपूर की फिट कर दोगे इसके अंदर में तो कैसे वो निकालते हैं, आय, बरखुरदार, अपने शायरी में थोड़ा सा वजन लाओ, अपनी आवाज़ में थोड़ा सा खराश लाओ, तो तुम्हारी mimicry जो है वो अच्छे से निकलेगी। तो रणबीर कपूर साहब की आवाज़ है, है ना। तो भाई बहुत तरीका होता है आवाज़ निकालने का, और हम सब की ट्यूटोरियल ला चुके हैं, जाकर देखो।
<laughs> ये सारे ट्यूटोरियल के लिंक मिल जाएंगे आपको हमारे प्लेलिस्ट में, या डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक डाल दूंगा। अच्छा है।
अब जिसकी आवाज़ में बेस ज़्यादा होता है, वज़न होता है, एकदम दही की तरह एकदम जमा होता है उसका आवाज़, है ना, वो ना प्रेम चोपड़ा साहब की आवाज़ बहुत अच्छे से निकाल सकता है।
<laughs> अरे प्रेम नाम है मेरा, हाँ, प्रेम चोपड़ा, हाँ चबा जाऊंगा वो भी हाँ, प्रेम से, हाँ नंगा नहाएगा क्या, हाँ, निचोड़ेगा क्या, हाँ।
मतलब तुम लोग सोच रहे हो कि बकचोदी करना हम कब बंद करेंगे। अभी भी मन में कुछ डाउट्स है, कुछ सवाल है, कुछ पूछना चाहते हो तो भैया जाओ यार, comment सेक्शन खुला हुआ है तुम लोगों के लिए, भर दो कमेंट्स में, गालियां भर दो, सॉरी गाली नहीं है, गाली नहीं हाथ जोड़ रहे हैं प्लीज़, गाली नहीं, पॉजिटिव कमेंट्स भर दो यार। सवाल पूछना चाहते हो पूछो, अच्छे से पूछो, ऐसे ऐसे सवाल पूछो, भर दो comment को, मतलब एकदम थूक थूक के सवाल से। जाओ सवाल पूछो किस पे mimicry वीडियोज़ लाऊं मैं, और ये भी पूछो कि भाई तुमको कहाँ प्रॉब्लम हो रही है, है ना। और बहुत सारे लोग मुझे Instagram पे भी मैसेज करते हैं कि भाई हमको mimicry बताओ, ये चीज़ें बताओ। हम सबसे अभी भी सबको बोलते हैं कि भाई आप सब में से बहुत सारे लोग मुझे मैसेज करते हैं ना, तो मैं उनको भाई प्रॉपर बता देता हूँ कि आवाज़ में कैसे चीज़ें चेंज कर सकते हो, mimicry कैसे अच्छे से परफेक्ट निकाल सकते हो। लेकिन जो लोग मुझे वैसे मैसेज करते हैं ना, हेलो भाई, हाय भाई, तो भाई रिक्वेस्ट कर रहे हैं प्लीज़ ऐसे मत करो मैसेज। मैसेज करने का प्रॉपर तरीका बता देते हैं, जिसमें तुम्हारा भी टाइम नहीं जाएगा, मेरा भी टाइम नहीं जाएगा। भाई हमको भी अपना थोड़ा काम देखना पड़ता है। क्या करो, सबसे पहले Instagram पे आओ, ऑडियो भेजो टैप करके वहाँ पे कि हेलो भाई मेरा नाम सुमित कुमार है, मैं अमिताभ बच्चन की mimicry सीखना चाहता हूँ, मुझे सिखाओ। तो इसमें क्या है ना कि मुझे ये पता चल जाएगा कि तुम्हारी आवाज़ कैसी है। दोस्त हमको तुम्हारा एक बार आवाज़ पता चल गया ना, तुमको mimicry हम सिखा देंगे अच्छे से। <sighs> बहुत बोल लिए, थक गए हम। <laughs> ऐसे कैसे थक जाएंगे हैं? दो मिनट में कोई थकता है क्या है?
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये।
हाँ तो कुछ भी प्रॉब्लम है मैसेज करो, पूछो, बातें करो, भाई हमको ही मज़ा आता है। और हाँ लाइव आते हैं ना तो भाई ज्वाइन कर लिया करो यार, कर लिया करो ज्वाइन प्लीज़। SheelStick और comediansheel दोनों को सब्सक्राइब कर लो, दोनों को मैं यहाँ पे टाइटल में टैग कर देता हूँ। Thank you.
एक क्या बात है, मेरा नाम शिनचैन नोहारा है, comediansheel टाटा बोलो, टाटा बाय बाय, मेरे तरफ से भी आप सभी को। ए।
तो चलो मिलते हैं एक नए और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक देखते रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। comediansheel जो आपके दिलों में जगह है हंसी के feel. Keep sharing and supporting. Thanks for watching, bye bye, जय हिंद, बाय।